नमस्कार विद्यार्थियों, हिंदी माध्यम कक्षा दस, विषय सामाजिक विज्ञान, पाठ दो, भारत की सांस्कृतिक विरासत, परंपराएँ, हस्तकला और ललित कलाएँ। तो यहाँ पे हम इस पाठ में जो है हमारे भारत की सांस्कृतिक विरासत जो है, जो परंपराएँ है कौन कौन सी हस्तकलाएँ है, ललित कलाएँ कौन कौन सी है, इस सब के विषय में जो है हम यहाँ पे जानकारी प्राप्त करेंगे। भारत समृद्ध सांस्कृतिक विरासत वाला देश है, जिसमें भौतिक और जैविक विरासत का समावेश होता है। बालक को जन्म के साथ ही माता पिता के शारीरिक और मानसिक लक्षण मिलते हैं, जिसे हम जो है यहाँ पे जैविक विरासत के रूप में जानते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या बताया कि भारत जो है यहाँ पे समृद्ध सांस्कृतिक विरासत वाला देश है और जो है भौतिक और जैविक विरासत का समावेश होता है। बालक को जन्म के साथ ही जो है शारीरिक और मानसिक लक्षण जो माता पिता से प्राप्त होते हैं, उसे हम जैविक विरासत कहते हैं। और जब घर, ज़मीन, जागीर या स्थावर जो है संपत्ति वगैरह प्राप्त होती है, उसे हम भौतिक विरासत कहते हैं। उसी तरह से मनुष्य अपनी योग्यता, बुद्धि, शक्ति, कला कौशल द्वारा जो कुछ प्राप्त करता है या सर्जन करता है, उसे सामान्य रूप से जो है सांस्कृतिक विरासत कहा जाता है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि मनुष्य अपनी कला कौशल, बुद्धि, योग्यता द्वारा जो कुछ प्राप्त करता है या सर्जन करता है, उसे हम जो है सांस्कृतिक विरासत कहते हैं। उसी तरह से समाज जो है जीवन में पूर्वजों द्वारा शुरू की गई परंपराएँ, रूढ़ियाँ, रीति रिवाज और एक विशेष प्रकार की जीवन शैली को भी हम सांस्कृतिक विरासत मानते हैं। इसके उपरांत हम जो है दूसरी चीज़ें जैसे कि शिक्षा, कृषि, व्यापार, दैनिक जीवन के नीति नियम, उत्सव, मनोरंजन, कला कारीगरी, मान्यता और जो है कौशल का भी समावेश जो है इन सब में करते हैं। भारत जो है विश्व का प्राचीन देश है, उसकी उत्तम परंपरा और सामाजिक मूल्यों, रूढ़ियों, रीति रिवाजों, पारिवारिक जो व्यवस्था है, उसकी विशेषताएँ जो है सांस्कृतिक विरासत के देखभाल और संरक्षण करना यह हमारा कर्तव्य है। प्राचीन भारत की चौंसठ कलाएँ जिनमें कि हस्तकला, कारीगरी, कलावतु, हुनर, चित्र, संगीत, नाट्य कला और नृत्य कला इत्यादि को हम इसमें गिन सकते हैं। और अपनी जो है यहाँ पे प्राचीन मुद्राएँ भी मूल्यवान है। तो यहाँ पे हमें बताया कि हमारा भारत जो है यह विश्व का प्राचीन देश है। इसमें कई प्रकार के रूढ़ी रिवाज जो है, रीति रिवाज, परिवार व्यवस्था वगैरह जो है, इन सब यह सारी हमारी जो सांस्कृतिक विरासत है और उसका संरक्षण करना यह हमारा कर्तव्य है। हमारे हमारे जो है प्राचीन भारत की चौंसठ कला है, जिसमें कि हस्तकला, कारीगरी, कलावतु, हुनर कला वगैरह जो है, इन सभी को हम यहाँ पे गिन सकते हैं। और हमारी मुद्राएँ जो है वह भी काफ़ी मूल्यवान है।
भूतकाल में विदेशी यात्री या आक्रमण, आक्रमणकारियों के लिए जो है भारत की समृद्धि आकर्षण का केंद्र थी। आज भारत की सांस्कृतिक विरासत को प्रतीक समान जो है योग विद्या को समग्र विश्व ने स्वीकार किया है और उसके परिणाम स्वरूप जो है समग्र विश्व जो है 21 जून को विश्व योग दिवस के रूप में मनाता है। तो यहाँ पे हमें क्या बताया गया है कि हमारे भारत की सांस्कृतिक विरासत का प्रतीक जो है योग विद्या, उसे पूरे विश्व ने जो है यहाँ पे स्वीकार किया है और उसके परिणाम स्वरूप जो है 21 जून को जो है पूरा विश्व जो है यह विश्व योग दिवस के रूप में मनाता है। इस प्रकार में हम जो अलग अलग प्रकार की कारीगरी के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। भारतीय कारीगरों का कमाल। तो भारत की जो है सांस्कृतिक विरासत का सौंदर्य भारतीय कला जो है कारीगरों और कलाबद्धों यानी कि जरी काम करने वाले के हुनर परंपरागता में समाया हुआ है। भारत के रंग बिरंगे जीवन को उन्होंने अपनी कला कारीगरी और हुनर उद्योग द्वारा जो है कुशलता से विकसित किया है। गुथने का काम, काष्ठ कला, मिट्टी काम, धातु काम, चित्रकला, चर्म उद्योग, मीना कारीगरी, नक्काशी काम, अकीक और हीरा संबंधी कौशलपूर्ण कारीगरी जो है शिल्प स्थापत्य, हाथ बुनाई से जुड़ी हुई जो है कारीगरी आदि भारत की विशेष पहचान है। तो यहाँ पे हमें क्या बताया कि भारत की सांस्कृतिक विरासत का सौंदर्य जो है भारतीय कारीगरों, जरी काम करने वाले वगैरह परंपरा में जो है यह समाया हुआ है, जिसमें कि अलग अलग प्रकार के कारीगरों की जो कुशलता वगैरह है, इन सबको विकसित किया गया है। जैसे कि गूंथने का काम, मिट्टी काम, धातु काम वगैरह जो है, इन सबके द्वारा जो शिल्प स्थापत्य वगैरह जो है, ये सब भारत की विशेष पहचान बनी है। आगे है मिट्टी काम कला। मानव जीवन और मिट्टी के बीच बड़ा ही प्राचीन संबंध रहा हुआ है। व्यक्ति के जन्म से लेकर मृत्यु तक की यात्रा जो है मिट्टी से जुड़ी हुई है। धातु की खोज नहीं हुई थी तब मनुष्य अधिकांशतः जो है यहाँ पे मिट्टी से बनी हुई वस्तुओं का उपयोग करता था, जिनमें कि मिट्टी के खिलौने, मटके, कुल्हड़, दिए, मिट्टी के चूल्हे तथा अनाज संग्रह की कोठी वगैरह का जो है समावेश होता है। तो यहाँ पे हमें मिट्टी कला के विषय में बताया गया है कि मनुष्य के जन्म से लगाकर जो है उसकी मृत्यु तक मिट्टी से संबंध जुड़ा हुआ है। और प्राचीन काल में अधिकतर जो है लोग सभी चीज़ वस्तुओं में मिट्टी के बने हुए ही जो है यहाँ पे साधन वगैरह होते हैं, उनका उपयोग करते थे। उस समय घर की दीवारों को भी मिट्टी और गोबर से लिपकर सुरक्षित रखा जाता था। पानी, दूध, दही, छाछ और घी जैसे द्रव पदार्थों को भी मिट्टी के बर्तनों में रखे जाते थे। रसोई घर के बर्तन भी मिट्टी के होते थे। लोथल, मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा संस्कृति के समय के जो है कारीगर के मिट्टी के लाल रंग के प्याले और जो है बरनी, रकाबी आदि बर्तन मिले हैं। कुम्हार के चाक को मिट्टी के काम के लिए जो है प्राचीन भारत का प्रथम यंत्र माना जा सकता है। तो यहाँ पे हमें क्या बताया कि इस प्रकार से अलग अलग जो है हमें रसोई घर में वगैरह सब जगह जो है मिट्टी के बर्तन देखने को मिलते हैं। और कुम्हार के चाक को जो है मिट्टी के काम के लिए प्राचीन भारत का सबसे पहला यंत्र मान सकते हैं। आज भी नवरात्रि में गरबा अंदर में दीपक हो, ऐसा छिद्र वाला मिट्टी का घड़ा हमें देखने को मिलता है कि आज भी नवरात्रि में जो है मिट्टी का बना हुआ घड़ा वगैरह हमें जो है यह देखने को मिलते हैं। कच्ची मिट्टी और कच्ची मिट्टी से पकाए जो टेराकोटा के बर्तन तथा वस्तुओं का उत्पादन करने के लिए जो है भारत प्राचीन काल से ही प्रसिद्ध रहा हुआ है, जिसका प्रमाण हमें दक्षिण भारत के नागार्जुन कोंडा और भारत जो है गुजरात के लांघणज मेहसाणा से मिले हुए हाथ से बने मिट्टी के बर्तनों के पुराने अवशेष पर आधार मिलता है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि कच्ची मिट्टी के बनाए हुए जो है यहाँ पे बर्तन वगैरह जो है यह सब हमारे भारत के जो है प्राचीन काल से ही प्रसिद्ध है और इस सब के हमें नमूने जो है अलग अलग जगह से प्रमाण भी प्राप्त हुए हैं, जैसे कि मेहसाणा से, तो इस प्रकार से जो है नागार्जुन कोंडा से तो हमें अलग अलग प्रकार के अवशेष वगैरह प्राप्त हुए हैं। आगे है बुनाई कला। रुई की पूनी में से रेशों को खींचने के साथ जो है ऐंठ कर लंबा धागा बनाने की कला को हम कताई कहते हैं। महात्मा गांधी जी ने कताई बुनाई गृह उद्योग को विशेष महत्व देते हुए आज़ादी आंदोलन में उसे जो है स्वदेशी और स्वावलंबन के साथ जोड़कर एक इतिहास बनाया है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि रुई की पूनी जो है उसमें से रेशे को खींचने के साथ जो है ऐंठ कर एक लंबा धागा जो है वह बनाने की कला को हम कताई कहते हैं और महात्मा गांधी जी ने जो है इसे विशेष महत्व दिया है, जिसके आधार पर जो है स्वदेशी और स्वावलंबन के साथ जोड़कर एक इतिहास भी बनाया गया है। आगे है हाथ बुनाई। प्राचीन समय से ही भारत जो है वस्त्र विद्या के क्षेत्र में प्रसिद्ध रहा हुआ है। ऐसा कहा जाता है कि ढाका जो है उसकी मलमल का थान अंगूठी में से निकल जाता था और दिया सलाई की डिब्बी में भी आ जाता था। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि जो वस्त्र विद्या वगैरह है इस सब में भारत जो है प्राचीन समय से ही काफ़ी प्रसिद्ध रहा हुआ है और ऐसा माना जाता था कि ढाका का जो मलमल है वह उसका जो थान है वह अंगूठी में से निकल जाता था और दिया सलाई की डिब्बी में भी आ जाता था। कश्मीर सहित जो है यहाँ पे भारत में बनने वाला जो है गलीचा, पाटन का जो है यहाँ पे पटोला, कांजीवरम और बनारसी साड़ियाँ, राजस्थानी बांधनी जैसे कि हाथ बुनाई के विशिष्ट कारीगरी के नमूने भारत की पहचान थे। गुजरात में सोलंकी युग में स्वर्णकाल के दौरान उस समय की राजधानी पाटन में अनेक कारीगर आकर बसे। उनकी कारीगरी और कौशल के कारण जो है विशेष करके पाटन का पटोला जो है जग विख्यात बना है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि गुजरात में सोलंकी वंश के समय काल में जो है यहाँ पे उस समय की जो उनकी हमारे यहाँ पे गुजरात की जो राजधानी है वह पाटन थी और अनेक कारीगर आकर वहाँ पे बसे। उनकी कारीगरी और कौशल के कारण जो है विशेष करके पाटन का जो पटोला है वह पूरे विश्व में प्रख्यात है। पाटन की यह कारीगरी लगभग 850 वर्ष से भी अधिक प्राचीन मानी जाती है। अत्यंत ही अटपटी, जटिल और समय लेने वाली यह कला जो है आज कुछ मर्यादित कारीगरों तक ही सीमित रही हुई है। पाटन में बनने वाले इस रेशमी वस्त्र को जो है पटोला कहा जाता है, जिसमें दोनों एक तरफ दोनों तरफ एक ही प्रकार की छाप हमें दिखाई देती है, अतः उसे दोनों तरफ से भी जो है पहना जा सकता है।
ऐसा पटोला जो है कई वर्षों तक फटता नहीं है और रंग भी नहीं जाता है। इसलिए गुजराती में एक कहावत प्रचलित है, पड़ी पटोले भात फाटे पर फट फिटे नहीं। तो इस प्रकार से जो है गुजरात का पाटन का पटोला जो है वह विश्वविख्यात है। आगे है कढ़ाई बुनाई की कला। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन दौरान मिली हुई मूर्तियों और पुतलों के वस्त्र पर भी जो है कढ़ाई बुनाई का काम हमें देखने को मिला है। भारत में जो है पुरुषों, स्त्रियों तथा बच्चों के वस्त्रों पर जो है कढ़ाई बुनाई की जो है करने की कारीगरी भी बहुत प्राचीन है। सिंधु संस्कृति के समय सिंध, सौराष्ट्र और कच्छ के स्त्री पुरुषों के जो है वस्त्रों पर कसीदाकारी देखने को मिलती है। इसी तरह से कश्मीर का जो है कश्मीरी कसीदा भी जो है प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन के दौरान जो है काफ़ी मूर्ति वगैरह से हमें प्राप्त हुए, जिन पर जो है जिनके वस्त्रों पर हमें जो है कढ़ाई बुनाई का काम देखने को मिला है। और भारत के पुरुष, स्त्री तथा बच्चों के वस्त्रों पर जो है कढ़ाई बुनाई करने की कारीगरी जो है यह काफ़ी अत्यंत ही प्राचीन जो है प्राचीन है। सिंधु संस्कृति के समय में जो है यहाँ पे सिंध, सौराष्ट्र और कच्छ के स्त्री पुरुषों के वस्त्रों पर जो है हमें कसीदाकारी देखने को मिली है। इसी तरह से जो है कश्मीर का कश्मीरी कसीदा भी जो है प्रसिद्ध है। इसके उपरांत गुजरात के जो है जामनगर, जेतपुर, भुज और मांडवी क्षेत्र जो है बांधनी तथा उसके ऊपर की गई परंपरागत शैली वाली हाथी, पुतली, चौरस और जो है पक्षी, कलश आदि सुंदर डिज़ाइनों के लिए प्रसिद्ध है। कपड़े के ऊपर छपाई और कढ़ाई बुनाई गुजरात के कच्छ, सौराष्ट्र वगैरह जो है प्रदेशों के स्त्रियों जो है या का उनका गृह व्यवसाय रहा हुआ है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि इसके उपरांत गुजरात के जो जामनगर, जेतपुर, भुज, मांडवी क्षेत्र, बांधनी तथा उसके ऊपर की गई परंपरागत शैली वाली हाथी, पुतली, चौरस, पक्षी वगैरह की जो है यह काफ़ी यह डिजाइनें जो है काफ़ी प्रसिद्ध है। कपड़े के ऊपर जो है छपाई और कढ़ाई बुनाई जो है यह गुजरात के जो है कच्छ, सौराष्ट्र प्रदेश की जो स्त्रियाँ हैं उनका यह गृह व्यवसाय भी रहा हुआ है। चंदोवा, लता तोरण, उसके बाद चौका, तकिया, मसनद और झूले के उपरांत कई जातियों में जो है यहाँ पे पहनी जाने वाली मिर्जई नामक वस्त्र के ऊपर की गई कढ़ाई बुनाई जो है यह कला की परंपरागत आज भी जो है प्रख्यात है। कढ़ाई बुनाई से जो है सजा धुस्सा रजाई के ऊपर जो भौमितिक और विविध आकृति प्रधान कृतियों से युक्त कशीदाकारी भी हमें देखने को मिलती है। कच्छ से बनी हुई जो है यहाँ पे बन्नी क्षेत्र में जत जैसी कौम की कसीदाकारी भी एक अलग पहचान है। तो इस प्रकार से हमें जो है यहाँ पे अलग अलग कसीदाकारी के विषय में बताया गया है, भौमितिक आकार की जो है कसीदाकारी वगैरह। और कच्छ में जो है बन्नी क्षेत्र में जत जैसी जो कौम की कशीदाकारी है वह भी एक अलग पहचान वाली है। तो विद्यार्थियों, हमने इतना जाना। आगे है चर्म उद्योग जो हम अगले वीडियो में जानेंगे। धन्यवाद।